नमस्कार दोस्तों मैं स्ट लॉजर सचन स्वागत और अविजंदन करता हूं अपने सभी पियर दश्कों का कैसे हैं आप उमीद करता हूं बहुत अच्छे होंगे खुश होंगे परसर्ण होंगे हम बात करने वाले हैं मेश राशी की नॉवंबर 2022 के राशी फल की यह जानका में ग्रहों की स्थिति आपके समक्ष है आप लेखिए जैसे महीना शुरू होगा तो राहु जो है वह आपके लगन नहीं बैठे होंगे यानि कि राहु तो मेश राशी में चल रहे हैं और उसके बाद आप देखेंगे कि साथवे घर में जहां पर साथ नंबर लिखा में लुख बरति साथ नंबर तक कि बात करें कि एक और दो तारिको मान समान बढ़े का प्रतिष्ठा बढ़ेगी अच्छा दिन रहेगा वैवसाई गतिविधिया तेज रहेंगी देव गुरु प्रस्पती की महरवानी आप पर बनी रहेगी जिस भी शुकाम में आप हाट डालेंगे वहां पर सफलता मिलेगी खुशियों की सौगात मिलेगी काम अच्छा चलेगा भागी हर कद के लिए समय अच्छा है नौकरी में अधिकारियों से आपका तालमेल बहुत अच्छा बैठेगा आप लोग दूसरे के साथ मिल जो कर काम करेंगे स्वास्त में आप उत्तम रहेंगे कोई बड़ा अचानक से लाब मिलने का भी मौका लग सकता है जिससे एकदम से पाटी का महल बन जाए हशी-खुशी का महल बन जाए बैठे-बैठे काम बन जाए आपके जो सीरियन अधिकारी हैं चाहे वो ऑफिस में हो चाहे घर में घर के बड़े हो उनका प्यार मिलेगा उनका आश्रिवाद मिलेगा उनकी सलाह मिलेगी कोई भी निर्ड़े आप बहुत सो अज्यान वेक्टिंगों से अपनी बातों को शीर मत करिएगा नहीं तो आपको नुकसान होगा नमर दो का कोई भी काम या कोई भी सामान न कख़रेे न बेचिये ना नमबर दोस्का कोई काम करिए वरना सरकारी जमेलों में पर्जाएंगे साथ तारीकों समया आपके रिप समझें कि जैसे आपके चेहरे पर हसी रहेगी खुशी रहेगी किसी यात्रा का भी आप आनंद ले सकते हैं परिवार के साथ या अपने जीवन साती के साथ या आपने संग संगनी के साथ प्रेमी प्रेमिका के साथ कहीं एकांत पर जा सकते हैं जहां पर मैं हो और तुम हो रो सकती है वेवार में कोई बात आपके दिमाग में खटक सकती है और बीच-बीच में आप उल्जन का समाधान भी निकालेंगे और अपने रोमैंटिक परिवार के बढ़ेंगे और आप समाजी गतिवियों में भी बढ़ चड़कर पिष्सा लेंगे कहीं आना हैं कहीं जाना हैं वहाँ जाएंगे लोगों के बीच में अपना मिलन सार रहेंगे और कुछ आपके जो दोस्तियार होंगे वो आपके दोस्तियार कह ले या कह लें कि आपके ऐसे लोग जो आपको पसंद नहीं करते लिगर आपको लगता है कि वो आपके मित्र हैं वो लोग आपके कामों की बुराई कर सकते हैं, बारा और तेरा तारिक को आपको कमाई बढ़ेगी, शत्रू जितना परिशान करेंगा, उत्ते आपकी किसपच चमकेगी, जीवन के उचे पाइदान पर आप पहुँचेंगे, चौदा और पंदरा तारिक को समस्याएं एकदम से आपके सर पर आकर बैठ जाएंगी, और दीर जीरे आपको निप्टाना होगा, और इसकी वज़े से थोड़ा सा टेंशन में हो सकते हैं, तब्यद भी कर सकते हैं, चरचड़ा पर ना सकता है, और भी समस्याएं, शेहर से समन्दी आ सकती हैं, गुस्ता उस्ता भी कर सकते हैं, आपको बेफाल तूब है, लड़ाई जग्रा भी हो सकता है, समभलके रहिएगा, चौदा और पंदरा को, सोला नॉम्बर से तेईस नॉम्बर की बात करें, तो सोला सुला अठा तरीकों ग्यान बर्तक समय रहेगा, नौकरों द्वारा आपको नुफ्सान हो सकता है, आपको जो नीचे लोग काम करते हैं, जो जूनियर लोग हैं, या आपके घरिलू नौकर हैं, या दुकान वगएरा पर जो नौकर हैं, जैसा आप कहेंगे, वहिसा नहीं करेंगे, पुछ उल्टा सीदा कर देंगे, जिसकी वज़े से आप परशान हो सकते हैं, आप गुसा भी हो सकते हैं, तर गलत काम करेंगे, तो आप फेर डांट वाट कि देंगे आप उनको, तो ये आपने टेंशन का काम होगा, लेकिन डांट खाने के बाद फिर वो सही काम भी करने लगेंगे, फिर काम धीरे दीरे पटनी पर आ जाएगा, तो इसका कहने का मतलब यह होगा, थोड़ा नजर बना कर रखिएगा, आपकी तरक शक्ती में इदाफा होगा, सरकारी करेंगे, तो फ़िक्कत नहीं होगी, मकान में कुछ टूट फूट को आप सही करा सकते हैं, मकान में कुछ बदलाव कर सकते हैं, एक मंजिल को दो मंजिल में परिबर्सित कर सकते हैं, खर्चा होगा, 19-21 तारिक को आपको उत्तम संपत्ती मिलने वाली है आप ऐसा कह सकते हैं तो अच्छा दिन रहेगा जहां पर धलाव हो रहा है पैसो का सही जिकर भी उपयोग कर पाएंगे मनरंजन के लिए भी समय निकालेंगे कामगाज के लिए भी समय निकालेंगे परिवार के लिए भी समय निकालेंगे बजार में घूबेंगे चीजे खरी देंगे मौज मस्ती करेंगे जीवन साती की चोटी बड़ी जरूरतों को पूरा करेंगे घर की हर सदेसर की जरूरतों क पढ़ेंगे अच्छे लोग आपके नजदीक आएंगे और तेज तारीक को शाम को तो कहीं थोड़ा सा एक्सिडेंट बगएरा चोटा गोटा हो सकता है ध्यान रखिएगा अब हम बढ़ जाते हैं 24 नॉमबर से 30 नॉमबर तक आखरी सब्ता हमें तो दिरांग 24 वा 25 को थोड़ा सा टेंशन भरा समय रहेगा चोट चपेड लग सकती है मूड खराब हो सकता है सहत खराब हो सकती है दिमागी परशानी हो सकती है कोई उल्चन आ सकती है और कुछ ऐसे फैसले लेने पर सकते हैं जिनको लेना आपको अच्छा न लगे आपके प्रत्ते करने के बाद भी अस्तफलता का मूह देखना पड़े काम काज में भाग दौर जादा हो सकती है कीज़े देखते रहें फोन पर जिससे आपका काम गड़ बढ़ा सकता है 27 तारिक को जो भी लोग सरकारी करमचारी पेंशन इत्यादी ले रहे हैं जिनका भी सरकारी मामलाटका हुआ हुआ है उनका काम पूरा हो जाएगा जिस कारे में हाट डालेंगे उसमें सफलता प्रा आपके पुराने अठके हुए काम पूरे हो जाएगी किसी नवीन वर्स्तों की खईदारी आप कर सकते हैं तीस तारिक को समय शांदार रहेगा लोग आपकी यश और कीति का गुर्गान करेंगे प्रेम संबंद में सफलता मिलेगी समय बहुत अच्छा रहेगा आप करनी है और भगवान विष्णु का ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमा मंत्र का चाप करना है और एक महा मंत्र आपको दे रहा हूं वह है राधे राधे कहते जाए नारायन चले आएंगे कृष्ण विहारी चले आएंगे इतना काम कर लिए का सब बढ़िया हो जाएगा और अगर आपकी जनम कृड़ी में ग्रहों के इस्तथी बहतर है सारे ग्रह अच्छी पोजिशन में है चाहे पैदा होते ही आप अच्छी कृड़ी लेके पैदा हुए या वाइसा हो सकता है या पुपायों के माद्यम से आपने ग्रहों को सही कर लिया है तो फिर आपकी ब 2023 को बहतर बनाने के लिए हम और आपस आप आपस में बात करेंगे आपको सही उपाय बताएंगे और 2023 को बहुत बढ़िया बनाएंगे अभी फोन में लाइए अपनी आपके कदम जुमें जाधा देर मत करिएगा क्योंकि जितना वक्त बीटता जाएगा उतना गोल्डन टाइ करें कि इस महीने को और बड़ी आतरीके से वक्त को बिताएं और अपने खान पान का विशयों तो लेकर कर